उत्तर प्रदेश के जहासी जिले के मौरानेपुर कस्बे अंबेटकर चौराहे पर वाहन स्वामी वैसे भी अराजक तत्तों की अवैद वसूली से हैरान और परिशान थे लेकिन आज जो वाक्या सामने गुजरा इस्थान्य प्रशासन की नींद उड़ गई है आप जो बहतर पुशाक में चहरे देख रहे हैं इनके काले कारना में गजब के हैं इनके चहरे असली हैं लेकिन ओहदा और पद फर्जी है ये तीन शातिर बदमाश आर्टियो बनकर ट्रकों और बसों के कागस चेक करते हैं और भोले भाले वाहन स्वामियों से ठगी करते है कारवाही ना करने के नाम पर वाहन स्वामियों से मोटी रकम वसूलते हैं जिहां आप सही सुन रहे हैं ये उत्तर प्रदेश सरकार के फर्जी आर्टियो अपने चार पहिया वाहन में आर्टियों की विशेश ब्रांच की प्लिट लगाये हुए हैं बीच सडक पर वाहन स्वामियों के वाहन को रोक कर ले दे कर मामला निप्टाते हैं आज इसी तरह का मामला जहांसी जिले के मौरानीपूर में देखने को मिला हाइवे पर एक बस की चैकिंग की ओवरलोड बस पर कारवाही ना करने के नाम पर हजारों की रकम वसूली कंडेक्टर को शक होने पर उसने मौरानीपूर पुलिस की मदद ली कोतवाल शैलेंदर सिंग ने बिना देरी किये पीछा करते आखिर का फर्जी आर्टियो का ओहदा लेकर घूम रहे तीन बदमाश अब पुलिस की गिरफ्त में है और मामले की सूचना पुलिस के उच अधिकारियों को दे दी ग्याथ हो कि कुछ महपूर्व मौरानीपूर पुलिस ने ऐसे ही फर्जी एसपी को पकड़ कर जेल भेजा था वरित कारवई करते हुए कुछ संदिक लोगों को थानी पर पूश्टाचीतु लाएगे हैं पूश्टाची करम में अग्रिम विदिक कारवई हमें किपने लोग है अभी अबी तूटल संदिक तीन लोग है